माननियव प्रधान मंत्री जी प्रणाम माफ करिएगा मेरा सवाल परिक्षा पर अधारित नहीं है पर कृपया करके आप इस पर हसीदा नहीं आज कल के बच्चे प्रपर खाना नहीं खाना चाहते हैं सारा टाइम चिप्स चॉकलेट और जंक पर उनका धान रहता है आप चाहिए कि हमें इसके बारे में क्या करना चाहिए इसी प्रकार के कि कुछ और सवाल भी मेरे साथ है और यह नरेंद्र मोदी एप पर 36 गड़ राइपूर से सुनीता पॉल जी ने लिखा है सर हमारे बच्चों को हम जो टिपिन में देते हैं वे उस चीज को खाते नहीं और हमेशा फासफूर खाने की जीद करते हैं कि रुपया इस मुद्धे पर हमारा माद दर्शन करें मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि मैं यह सारे सवाल सुनकर करके मुस्करा हो या जोरों से हस बढ़ू अगर इस बुद्धे पर हम मनोवग्यानी तरीके से आगे बढ़े तो शायद इसका समाधान आसान हो जाएगा हमारी जो ट्रेडिशनल खाने की चीजे मनोवग्यानि गुरूप से उनके प्रती हम सवाज गूराव का भाव पैदा करें उसकी जो विशेस्ता है उसकी बात करें खाना पकाने की हमारी जो प्रक्रिया है की चन की जो एक्टिविटी है वो घर के बाकिस अदर्शों को पता होनी चाहिए कि कितनी मेहनत करने के बाद खाना पकता है बच्चों के सामने भी ये सारी बाते चर्चा में लानी चाहिए कैसे खाना पकता है कितनी देर लगती है कितने इंगेडियेंट्स होते हैं उन्हें मैसूस होगा कि आखिर कितनी मेहनत का काम होता है और तब जाकर के मेरी थाली भरती है दूसरा आज के जमाने में खाने पीने की बहुत सारी वेबसाइट है हेल्दी फूर की भी कोई कमी नहीं है क्या हम इनसे भी जानकारिया जुटा कर ऐसी चीजों को लेकर कोई गेम डेवलोप कर सकते हैं जो हम हफते में एक बार खेल सकें जैसे गाजर है करट उसके इंपोर्टन्स पर हम बोलें उसके क्या फाइदे होते हैं क्या लाब होते हैं क्या नूट्रियंस होते हैं ऐसा करके देखें दूसरा हम सब के घर में जो फैमिली डॉक्टर है वो डॉक्टर एक प्रकार से मित्र होते हैं जब कभी उनका घर आना हो तो उनकी बाते पुरा परिवार सुने कि कि इस प्रकार के खाने का क्या महत्व हैं नूट्रियंस कहां से मिलते हैं क्या खाना चाहिए वो बता सकते हैं कि आपके घर में क्या प्रॉब्लेम हेरीडिटरी है और उनसे बचने के लिए क्या खाना आवश्यक्त है इससे भी बच्चों को फायदा होगा तीसरा अब टीचर से रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप बच्चों में यह क्या आपको तकलीफ हो रही है खास करके खाने के विशे में टीचर को समझाइए टीचर को विश्वास में लीजिए अब देखिए टीचर बड़ी कुशलता से कथा कहते कहते बात करते करते हसी मजाग में उसके दिमांग में फर देगा कि यह क्यों करना चाहिए और टीचर के कहने का बच्चों पर अलगी असर होता है कि हमें भी कुछ-कुछ नए एक्सपरिमेंट करते रहना चाहिए कि मैंने कापी ऐसे उधान देखे हैं जहाँ परिवार में ट्रेडिशनल खाना ही बच्चों को मोडन रंग रूप में बना कर दिया जाता है तो उससे बच्चों में भी उसको लेकर एक स्वाभाविक आकर्षन पैदा होता है खर यह मेरे सिलेबस के बाहर का पिश्य है तो हो सकता है शायद मरी कुछ बाते काम आजाएं आपको